Hello and welcome friends, मैं हूं आकाश कोटनाला और आप देख रहे हैं computer world tips and tricks channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं कि किस तरह से हम Uttarakhand Open University की वेबसाइट पर अपना ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। हमें किसी साइबर कैफे पे जाने की आवश्यकता नहीं है, किसी भी सेंटर में जाने की आवश्यकता नहीं है। हम ये सब कुछ घर ही बैठे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। आ, किस तरह से हमें अप्लाई करना है, उसकी फ़ी वगैरह पेमेंट करनी है, ये सारे के बारे में हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। अगर जो आप लोग सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक का देखते रहें। तो इसके लिए सबसे फर्स्ट जो उत्तराखंड की जो वेबसाइट है, Uttarakhand Open University की जो वेबसाइट है, हम यहाँ पर हैं। इसके बाद हमें यहाँ पर एडमिशन समर 2019-20 यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे कुछ यहाँ पर इन्होंने इंस्ट्रक्शन यहाँ पर दिए हैं, हमें इसकी आवश्यकता नहीं है। हम यहाँ पर click here for online admission इस पर क्लिक करेंगे। मैं यहाँ पर आप लोगों को पहले ही बता दूं कि आप लोगों को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। मैं डायरेक्ट इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ जाएंगे। इसके बाद हमें क्लिक here to proceed इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर इसके बाद यहाँ पर जनरल इंस्ट्रक्शन यहाँ पर कुछ दिए हैं। ये मैं आप लोगों को बता दूं कि ये आपको घोषणा पत्र में लगाना है, तो आप लोगों को इसको कॉपी कर लेना है। आ, उसके बाद प्रिंट आउट लेकर के इसमें सिग्नेचर वगैरह करके आपको यहाँ पर घोषणा पत्र में लगा लेना है। ये हम यहाँ पर इसको रीड कर चुके हैं। इसके बाद हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। अगर जो आप फ्रेश स्टूडेंट हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, अगर जो आप पहले ही एनरोल यहाँ पर कर चुके हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। लेकिन हम यहाँ पर न्यू यहाँ पर कैंडिडेट का यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, फॉर न्यू स्टूडेंट ओनली इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे कुछ यहाँ पर हमें यहाँ पर डिटेल्स वगैरह यहाँ पर मांग रहा है, सेशन हमें यहाँ पर पूछ रहा है, तो हम यहाँ पर 2019-20 समर यहाँ पर ले लेते हैं। शैक्षिक केंद्र हम यहाँ पर ले लेते हैं, तो मैं अभी उत्तराखंड में हूँ तो मैं यहाँ पर रुड़की यहाँ पर ले लेता हूँ, रुड़की यहाँ पर पास में पड़ेगा। उसके बाद प्रोग्राम यहाँ पर हमें जो भी सब्जेक्ट आपको यहाँ पर चाहिए वो आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। योगा के हैं तो योगा का ले सकते हैं, कोई भी सब्जेक्ट आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर चूज करने वाला हूँ संस्कृत, तो मैं यहाँ पर संस्कृत फाइंड कर लेता हूँ। जैसे कि यहाँ पर है एम ए संस्कृत यहाँ पर है, तो मैं इसको यहाँ पर ले लेता हूँ। इसको लेने के बाद हमें यहाँ पर सर्च इस पर क्लिक कर लेना है। सर्च पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर हमें बता रहा है कि आ, कौन सा सर्वी आ, कौन सा स्टडी सेंटर आपको चाहिए। यहाँ पर हमारे सामने कई सारे हैं, तो हम यहाँ पर अपने हिसाब से यहाँ पर कोटद्वार का भी है, लेकिन मैं इसको नहीं ले रहा हूँ, मैं इसको यहाँ पर ले लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर हमें कुछ डिटेल्स यहाँ पर फिलअप करनी है। आप यहाँ पर देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर पूरा एक यहाँ पर फॉर्म आ चुका है, सब कुछ यहाँ पर है। हमें ये सारी चीज़ें यहाँ पर अपलोड करनी है और उसके बाद इसकी जो फ़ी वगैरह है वो सारी यहाँ पर पेमेंट करनी है। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर डाल देते हैं। आ, मैं आ, कुछ यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको भी मैं यहाँ पर निकाल लेता हूँ।
और इसके बाद जैसे कि हमने यहाँ पर ये सब ऊपर यहाँ पर ले लिया है, संस्कृत वगैरह ले लिया है, वर्ष सेमेस्टर यहाँ पर फर्स्ट ईयर ही यहाँ पर आएगा। परीक्षा शहर यहाँ पर आप लोग चूज कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर हरिद्वार ले लेता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर स्टडी मीडियम यहाँ पर आएगा, तो मैं यहाँ पर हिंदी यहाँ पर चूज कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर हमें अपना फर्स्ट नेम यहाँ पर चूज करना है, तो मैं यहाँ पर फर्स्ट नेम यहाँ पर चूज कर लेता हूँ। उसके बाद मिडिल नेम और उसके बाद लास्ट नेम। अगर जो आपका आ, मिडिल नेम नहीं है तो आप डायरेक्ट लास्ट नेम यहाँ पर दे सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये सारी चीज़ें दे दी हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें आ, हिंदी में यहाँ पर अपना नाम देना है, तो मैं यहाँ पर हिंदी में इसको टाइप कर लेता हूँ। तो ये आ चुका है। मैं यहाँ पर आप लोगों को पहले ही बता दूं कि मैंने यहाँ पर ये हाइड करके रखा हुआ है, यहाँ पर ब्लर किया हुआ है, इसलिए आप लोगों को साफ साफ नजर नहीं आएगा। मैं यहाँ पर फादर नेम यहाँ पर डाल देता हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पर मदर नेम यहाँ पर डाल देना है। और उसके बाद हमें यहाँ पर जेंडर यहाँ पर चूज़ कर लेना है, मेल फीमेल, तो मैं यहाँ पर ले चुका हूँ। हमें यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर लेनी है, तो मैं यहाँ पर कैलेंडर पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर चूज़ कर लेंगे। हमने यहाँ पर ईयर यहाँ पर ले लिया। उसके बाद हमने यहाँ पर मंथ यहाँ पर लेना है और उसके बाद हमें यहाँ पर डेट लेनी है। ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर चूज़ कर चुके हैं। हमारी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आ चुकी है। इसके बाद हमें यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर देना है। अगर जो फ़ोन नंबर है तो दे सकते हैं। आ, मैं इसको यहाँ पर रहने देता हूँ। मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ। ये डालने के बाद हमें यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर दे देनी है, तो मैं अपनी ईमेल आईडी भी यहाँ पर दे देता हूँ। और ये देने के बाद हम यहाँ पर अगर जो अपना दूसरा मोबाइल नंबर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, मैं यहाँ पर दे देता हूँ। और ये देने के बाद हमें यहाँ पर अपनी आ, क्या हम यहाँ पर आइडेंटिटी प्रूफ यहाँ पर लगाना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पर AADHAAR CARD यहाँ पर ले लेता हूँ। इसके बाद हमारा जो AADHAAR CARD का जो नंबर है, जो डिजिट है, वो हमें यहाँ पर टाइप करनी है। मैं यहाँ पर आप लोगों को पहले ही बता दूँ कि यहाँ पर हमें ये सारी डिटेल्स यहाँ पर बिल्कुल सही ढंग से फिलअप करनी है, जो कि यहाँ पर कल कोई प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पर आप लोग देखेंगे आधार नंबर गलत होने पर आपका नामांकन विश्वविद्यालय द्वारा निरस्त कर दिया जाएगा, तो ये आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। मैं एक बार इसको वेरीफाई कर लेता हूँ, तो ये सही है। इसके बाद हम इसको यहाँ पर रहने देते हैं। इसके बाद यहाँ पर जैसे कि अगर जो हमें फीस वगैरह, जैसे कि कोई अगर जो कारण होता है, हाँ, हमें हमारी जो फीस है वो जो वापस चाहिए, तो हम यहाँ पर अपनी बैंक डिटेल यहाँ पर दे देते हैं। मैं यहाँ पर ओरिएंटल बैंक यहाँ पर चूज़ करता कर लेता हूँ, क्योंकि मैं ओरिएंटल बैंक यूज करता हूँ। इसके बाद हमें यहाँ पर आईएफएससी कोड यहाँ पर देने दे देना है और जीरो वन डबल ज़ीरो मैंने ये भी यहाँ पर ले लिया है। इसके बाद हमें यहाँ पर अकाउंट होल्डर का नाम यहाँ पर दे देना है।
और इसके बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर यहाँ पर चूज कर लेना है। ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर डाल दी। इसके बाद यहाँ पर कैटेगरी यहाँ पर हम ले लेते हैं, तो जनरल हम यहाँ पर ले लेते हैं। इसके बाद नागरिकता इंडियन है तो ले लेते हैं। इसके बाद सामाजिक, इसको हम यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल इस पर क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद शारीरिक अपंगता तो हम इसको नो रहने देते हैं। रिलीजन यहाँ पर हिंदू हम यहाँ पर चूज कर लेते हैं। यहाँ पर ग्रामीण या शहर हम यहाँ पर अर्बन ले लेते हैं क्योंकि शहरी इलाका है। इसके बाद वैवाहिक स्थिति, अगर जो आप मैरिड हैं तो आप ले सकते हैं, मैं यहाँ पर अनमेरिड यहाँ पर लेने वाला हूँ। रोजगार स्थिति आपको यहाँ पर लेनी है, एम्प्लॉयड या अनएम्प्लॉयड, तो मैं यहाँ पर एम्प्लॉयड यहाँ पर ले लेता हूँ। उसके बाद वार्षिक आय क्या है तो आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर हमें यहाँ पर अपना एड्रेस यहाँ पर देना है, लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पर सेम एज परमानेंट एड्रेस इस पर क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद हमें यहाँ पर अपना एड्रेस यहाँ पर देना है, तो हम ये सारी डिटेल्स यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर सिटी यहाँ पर चूज़ कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर हरिद्वार ले लिया। इसके बाद फिर से सिटी यहाँ पर हमें लेनी है, सॉरी यहाँ पर ये अपने आप आ जाएगा। हम यहाँ पर स्टेट चूज़ कर लेते हैं उत्तराखंड, और इसके बाद यहाँ पर पिन कोड यहाँ पर ले लेते हैं। और इसके बाद कंट्री यहाँ पर इंडिया, ये यहाँ पर आ चुका है। हम एक बार फिर से यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाएंगी अपने आप। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर हमें हमारा अभी तक का जितनी भी क्वालिफिकेशन है वो सारी डिटेल्स हमें यहाँ पर फिलअप करनी है। तो ये हमें यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर टेंथ है, ट्वेल्थ है या फिर ग्रेजुएशन की जो डिटेल्स हैं वो यहाँ पर फिलअप करनी है और यहाँ पर एड क्वालिफिकेशन वगैरह यहाँ पर करते जाना है। जैसे यहाँ पर उत्तीर्ण वर्ष कौन से वर्ष में आपने उत्तीर्ण किया, उसके बाद पासिंग वर्ष यहाँ पर आपको देना है, नाम यहाँ पर आपको देना है, यहाँ पर वर्ष आपको देना है, यहाँ पर बोर्ड या विश्वविद्यालय आपको यहाँ पर देना है, कितना प्रतिशत यहाँ पर बना, डिवीजन क्या रही, मुख्य विषय क्या क्या थे वो आपको यहाँ पर देना है। और उसके बाद यहाँ पर ऐड क्वालिफिकेशन यहाँ पर क्लिक करते जाना है। तो सभी के सभी हम यहाँ पर ऐड कर लेते हैं। तो इसके बाद जैसे कि यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि मैंने सारी डिटेल्स यहाँ पर फिलअप कर ली हैं। अगर जो आप लोगों को कुछ यहाँ पर मिस्टेक लगता है तो आप लोग इसको अब यहाँ पर अपडेट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पर फिलअप कर ली हैं, आप लोगों को सही सही इसको फिलअप कर लेना है। इसके बाद हम यहाँ पर नीचे की ओर यहाँ पर आएंगे और इसके बाद हमें यहाँ पर अगर जो आप कभी दंडित हुए हैं या नहीं तो वो आपको यहाँ पर नो यहाँ पर ले लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको इमेज इन्फॉर्मेशन यहाँ पर अपनी इमेज वगैरह यहाँ पर अपलोड करनी है। तो यहाँ पर हम स्टूडेंट इमेज यहाँ पर क्लिक करेंगे और जहाँ पर भी हमारी जो इमेज होगी वो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। मैं इसको यहाँ पर लार्ज कर लेता हूँ और यहाँ पर से अपनी इमेज यहाँ पर ले लेता हूँ। इमेज हमने यहाँ पर लिया। इसके बाद हमें यहाँ पर अपलोड बटन इस पर क्लिक करना है जिससे कि हमारी जो इमेज है वो यहाँ पर अपलोड हो जाए। यहाँ पर इसका जो साइज है वो सही नहीं है, ये एरर यहाँ पर दे रहा है, तो हम यहाँ पर इसका जो साइज है वो यहाँ पर चेंज कर लेते हैं।
तो जैसे कि यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर हमें इमेज और सिग्नेचर का साइज़ रखना है वो पाँच के बी से लेकर के पैंतीस के बी तक रखना है। तो मैंने यहाँ पर अपनी जो इमेज है उसका साइज़ कम कर लिया है। इसके बाद मैं इसको यहाँ पर अपलोड कर लेता हूँ। अपना, अपनी जो इमेज है उसको अपलोड होने के बाद यहाँ पर आप लोग देखेंगे इमेज यहाँ पर अपलोड हो चुकी है। इसके बाद हमें यहाँ पर अपना सिग्नेचर भी यहाँ पर अपलोड कर लेना है। ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर अपलोड कर लेनी है। आपको ध्यान में रखना है कि ये सारी चीज़ें हमें जो इमेज वगैरह है ये आपके जेपीजी फॉर्मेट में होने चाहिए। इसके बाद हमें यहाँ पर टेंथ का जो सर्टिफिकेट होता है वो हमें यहाँ पर अपलोड करना है। तो मैंने यहाँ पर ये पीडीएफ में इसको यहाँ पर रखा हुआ है। इसका जो प्रमाण पत्र होता है वो हमें यहाँ पर अपलोड करना है। मैं इसको यहाँ पर अपलोड बटन इस पर क्लिक कर लेता हूँ। अपलोड बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर ये इसका भी ये इसका ये जो फॉर्मेट है उसमें यहाँ पर प्रॉब्लम दे रहा है। तो मैं इनको भी यहाँ पर आ, कम कर लेता हूँ। इनका साइज़ भी यहाँ पर आप लोग देखेंगे 500 के भी यहाँ पर पूछ रहा है, तो मैं इनको भी यहाँ पर सेट कर लेता हूँ। आ, मैं यहाँ पर आप लोगों को बता दूँ कि यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर पीडीएफ फाइल में यहाँ पर अपलोड नहीं करने हैं। ये यहाँ पर एरर यहाँ पर देखा, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें जेपीजी या फिर जेपीजी फॉर्मेट में हमें यहाँ पर अपलोड करने हैं। तो मैंने सबका यहाँ पर बना लिया है। तो मैं यहाँ पर अपना जो टेंथ का जो सर्टिफिकेट है वो मैं यहाँ पर चूज़ कर लेता हूँ। मैंने सबको यहाँ पर आ, यहाँ पर ले लिया है। इमेज यहाँ पर मैंने इनकी बना ली है, तो मैं यहाँ पर अपलोड कर लेता हूँ। इसी तरह से जब ये यहाँ पर अपलोड हो जाएगा हम यहाँ पर नीचे की ओर यहाँ पर आएंगे और इसके बाद हमें यहाँ पर ट्वेल्थ का यहाँ पर ले लेना है। यहाँ पर आप लोगों को ध्यान में रखना है कि आपको यहाँ पर अपना रिजल्ट नहीं बल्कि अपना सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करने हैं। तो आ, मैं यहाँ पर इसको भी यहाँ पर अपलोड कर चुका हूँ। और इसके बाद हम यहाँ पर फिर से यहाँ पर नीचे की ओर यहाँ पर आएंगे और एलिजिबिलिटी डॉक्यूमेंट हमें यहाँ पर अपलोड करना है। तो मैं यहाँ पर ग्रेजुएशन का यहाँ पर डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड कर लेता हूँ। ये अपलोड होने के बाद हमें यहाँ पर फिर से नीचे की ओर यहाँ पर आना है और जैसे मैंने आप लोगों को बताया था घोषणा पत्र हमें वहाँ पर पहले ही तैयार कर लेना था, उस पर सिग्नेचर वगैरह करके तैयार कर लेना था, तो वो भी मैं यहाँ पर चूज कर लेता हूँ। और इसको भी चूज करने के बाद इसको भी मैं यहाँ पर अपलोड बटन इस पर क्लिक कर लेता हूँ। ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पर कर ली हैं। एक बार हमें फिर से इसको यहाँ पर रीड कर लेना है, देख लेना है कि कुछ मिस्टेक यहाँ पर ना हो, जिससे कि आगे आने वाले समय में हमें कोई प्रॉब्लम उठानी पड़े। यहाँ पर मैं एक बार इसको चेक कर लेता हूँ। ये सारी चीज़ें यहाँ पर सही हैं। तो इसके बाद हमें यहाँ पर डन एंड नेक्स्ट बटन इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देखेंगे कौन-कौन से सब्जेक्ट हमारे पास होंगे वो हमें यहाँ पर मिल जाते हैं। यहाँ पर हमें व्यू एडिशनल फीस अगर जो हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो हमें अभी तक की इसकी जितनी भी फीस वगैरह होगी वो हमें यहाँ पर मिल जाती है। अब यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि इसकी फ़ीस क्या होने वाली वो हमें यहाँ पर मिल रहा है। तो हम यहाँ पर डन एंड नेक्स्ट इस पर क्लिक कर लेते हैं। इस पर क्लिक करते ही हम यहाँ पर नीचे की ओर यहाँ पर आएंगे, पूरा फॉर्म हमें यहाँ पर नज़र आ जाता है।
आप यहाँ पर देख सकते हैं सब कुछ डिटेल्स वगैरह आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। आप यहाँ पर देखेंगे सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाता है। आपके डॉक्यूमेंट्स जो जो आपने अपलोड किए होंगे वो भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप लोग देखेंगे पूरा फॉर्म हमें यहाँ पर मिल जाता है। आप लोगों को एक बार इसको वेरीफाई कर लेना है जिससे कि आगे आने वाले समय में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो मैंने इसको देख लिया। इसके बाद मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा। उसके बाद हमें पेमेंट करनी है तो हम यहाँ पर डन एंड नेक्स्ट इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर मेक पेमेंट इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही हमें यहाँ पर पेमेंट करनी है तो हम यहाँ पर डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं, नेट बैंकिंग हम यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर डेबिट कार्ड ही यहाँ पर लेने वाला हूँ, यानी कि अपना एटीएम कार्ड। तो एटीएम कार्ड का जो पिन है वो हमें यहाँ पर टाइप कर लेना है। मैं इसको यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ। और इसके बाद हमें यहाँ पर इसकी जो एक्सपायरी डेट है वो यहाँ पर ले लेनी है। इसके बाद जो हमारे जो एटीएम कार्ड में जो सीवीवी होता है वो हमें यहाँ पर टाइप कर लेना है। ये सब करने के बाद हम यहाँ पर पे नाउ इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पर जो भी हमने जो बैंक में दिया होगा नंबर, उस नंबर पर एक मैसेज हमें यहाँ पर मिलेगा। तो वो मैसेज हमें यहाँ पर, वो वन टाइम पासवर्ड हमें यहाँ पर टाइप करना है। तो हम यहाँ पर वेट कर लेते हैं, हमें आ, मिलता है तो हम वो यहाँ पर टाइप कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर थोड़ा वेट कर लेता हूँ। तो मेरे पास यहाँ पर आ चुका है वो जो टाइप, तो मेरे पास यहाँ पर आ चुका है। मैं यहाँ पर इसको ले लेता हूँ। अगर जो आपके पास नहीं आया है तो आप यहाँ पर रिसेंड ओटीपी इस पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद हमें यहाँ पर सबमिट बटन इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करते ही हमारी जो यहाँ पर पेमेंट होगी वो भी यहाँ पर हो जाएगी और हमारा जो फॉर्म है वो पूरी तरह से यहाँ पर फिलअप हो जाएगा। हमें यहाँ पर रिफ्रेश नहीं करना है, नहीं तो यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। ये अपनी प्रोसेस यहाँ पर कर रहा है, हमें यहाँ पर वेट कर लेना है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि हमारी यहाँ पर पेमेंट हो चुकी है। इसके बाद हम यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही हमारी, हमारे सामने यहाँ पर एप्लीकेशन जो ये है, हमने जो फॉर्म फिलअप किया है उसकी पीडीएफ यहाँ पर ओपन डाउनलोड हो जाएगी। हम इसको यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। ओपन करते ही यहाँ पर आप लोग देखेंगे जो भी फॉर्म हमने यहाँ पर फिलअप किया है वो सारी डिटेल्स हमें यहाँ पर मिल जाती हैं। जो जो हमने यहाँ पर फिलअप किया है वो सब कुछ हमें यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ पर हमारा फोटो, सिग्नेचर वगैरह वगैरह जो भी हमने यहाँ पर डिटेल्स भरी हैं वो सब की सब यहाँ पर आ जाती हैं। तो इस तरह से आपको आसानी से अपना ये फॉर्म फिलअप कर लेना है। मुझे यकीन है कि आपको ये वीडियो देखने के बाद आसानी से आप अपना फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर जो आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक करके जुड़ जाएगा। इसी तरह की और वीडियोस के लिए आप चैनल से जुड़ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर जो आपके पास हमारे लिए क्वेश्चन है, कोई सुझाव है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में टाइप करके जरूर भेजिएगा। तो कहीं जाएगा नहीं, बने रहिए computer world tips and tricks channel के साथ और सीखते रहिए और देखते रहिए computer world tips and tricks channel. Thanks.